जी तो कंटिन्यू करते हैं हमारा आज का सेशन नंबर टू तो हम लोग देख रहे थे इवन डिटेक्शन को इस तरह से ना मतलब एक प्रॉक्सी फंक्शन रिकॉर्णिंग फंक्शन बीच में आ जाता है जो के आपके फिर एक्ट्वल संक्शन को कॉल होने से पहले कॉल हो जाता है और वहां पे अपनी ऑडिट के इंट्रिस कर देता है और उसके बाद आपके अपक्शन फंक्शन ब्हुल होती है ठीक होती एक में ते अ करने के लिए चुक्शन को की इसको और पिर उसके बाद अगवीर खती है है इसी तरह से एक और चीज होती है कि आपका जो और इंग सिस्टम में उसका एक्शुल फंक्शनलिटी पर मिनीमल इंपक्ट होना जाए है को जितने भी एक्टिविटीज हम बता रहे हैं कि सारी कि सारी कंप्यूटर पर एकर होंगी ना कि आपने आपने डिटेक्शन भी करन है उसका ट्रेल भी लेना है तो यह सारे काम भी आपके सिस्टम के लोड में वर्किंग में इजाफा कर रहे होंगे तो ऐसा नहों कि आपके आपके अच्छा बना वहों कि वह आउडिटी करना चुरू हो जाए और हमारा जो एक्शुल काम है जो हम सिस्टम से लेना चाहरे ह हमारा इतना स्लो हो जाए कि हमें वह काम करने में दुश्वारी का सामने हो क्योंके जारे हम एक फंक्शन वो करें तो उसको भी सफर नहीं करना और काम भी करने इसकी कि लिए जो गाइडलाइन बताते बो कहते हैं कि आपनी मैंडिमिचमेंट के साथ मिलके जाए हम अब यह जो बात करें यह सारी कोई किसी production level की ऊपर की बात करें अपने घरवाले system की तो बात नहीं करें उसके ऊपर जो management भी होगी उस organization की उसका तरीका यह होता है कि जो आपकी audit requirement है वो आपकी security requirement को map कर रही होने चाहिए कि जो आपकी security requirement है उनको सामने रखे आप audit function design करते होगा इन security requirements को fulfill करने के लिए मुझे कौन-कौन से functions को audit करना पड़ेगा कौन-कौन से accesses audit करना पड़ेगा तो आप उन सारों को identify करके आपनी management से उनकी approval करने के बाद उसका एक controlled environment में तेस्ट करें ताके आप जेख सकेंगे इसके अगर कोई bad impact आ रहे हैं आपकी performance पे तो आप उनको counter गर अगो उसके बाद आपका जो टेस्ट है वो read only software और डेटा को जो read only access करें कि उसकी वज़ाई यह होती है कि आपका जो actual data कर यह नहों कि आप auditing ट्रेलिंग के दुरान उस data को गर change कर दे तो आपके actual work पे impact आ सकता है फिर उसके बाद अगर आपको read only की इलावा को access चाहिए during test तो फिर वो आप उस system की एक copy बनाए या उस data की copy बनाए और उसके अंदर आप changes करें ताकि आपकी जो original जो original data की files है या जो original data है उसके इंदर कोई modification ना और उसके विजासे आपको लेटर नुक्सान ना पुच्छा है ठीक है इस तरह से करके आपको अपनाना वो सारा setup को एक बार test कर लो उसके बाद अगर आपको और additional processing चाहिए कि आपने प्रॉसस भी करना है analyze भी करना है और उस सर्वर हो कोई analysis का और उसके उपर ही वाले सारे काम हो और अगर यापकी main server की उपर ही वाले काम होने है तो फिर उसका आपको पता हो कि यार इससे impact आएगा और वह आप अपनी organization की management से agreed करवाएं कि यार देखो हमारा जो system is utilization 30 से 50% के रिम्यान होती है लेकिन अगर हमी auditing वा होगा तो आप इसको अब आप देख लें कि आप हमें नया server देंगे या आप इसी पर करवाना चाहरे हैं तो उसके मताबिक अगर वो कहते हैं कि इसी पर करवाऊ हो तो कमा समून मैनेजमेंट की एप्रोल हो ता कि कल कलांक हो कर आपके end user complain करते हैं कि हमें services low मिल रही है तो आप के उपर इल्जाम ना है आप कहे दें कि जी हमने तो पहले का था कि इतना लोड आएगा और आपने का था कि नहीं इस लोड की खैर है आप इसको इसी में सर्वर पर रखो ठीक है उसके बाद आपने ये भी खिया रखना है कि जो आप आप आडिट की टेस्टिंग कर र कि परफॉर्मेंस को बहुत सिवरिली इंपक्ट कर सकता है तो यह होता है कि आप जब भी आडिट की टेस्टिंग करें तो उसको आफ बिजनेस आर्ज में करें जैसे नाइन तो फाइफ बिजनस टाइम होता है तो आप रात को आट बचे के बाद वो टेस्ट रन करें ताकि कि अगर उसके सिस्टम में कोई इंपक्ट आता भी है तो उस्टेब चूब कि आपके सिस्टम का कोई यूजर नहीं होगा एक्टिव बिजनस यूजर एक्टिव नहीं होगा तो उसकी विज़ा से अगर कोई इंपक्ट आ रहा है तो आपको तो पता चल जाएकर लेकिन उस तो उसके बाद आपका जितने भी ऑड़िट के हवाले से आपने एक्सेस किये उनको भी आपने मॉनिटर और लॉग करना है ताकि आपके फूंक्शन का भी एक ऑड़िट ट्रेल रिलीस कर सकें कलकला को अगर आपके सिस्टम में ऑड़िट रन करने के रहा है जो आप टेस्ट करें आप देखना चाहरा है कि टेस्ट सक्सेस्वली रन हुए मेरे सिस्टम पे कितना लोड आया उसके लिए आपको इस ओड़िट वाले टेस्ट वाइल का भी चाहिए होगा ना तो उसको भी आप बकाईदा ऑड़िटी ऑड़िट फॉर्म में रखें ताकि आपके जितने हैं उसके हवाले से वो रिकॉर्ड हो रही हूं और उसके बाद आप उस ट्वेल को इंटिफाइ करके देखेंगे इस ऑड़िट से हमारे सिस्टम के ओपर क्या क्या फरक है तो यह सारा वह प्रोसेस था कि जो आपने ऑड़िट का जो आर्किटेक्ट्टर है उसको अपने मे उसके बाद आपके सिस्टम के उपर वाइरस आया था उसके बाद आपके यूजर के हमाले से या आपके आपके आप कहले के सिक्यूरिटी के डिटेक्शन और प्रेवेंशन के मेकैनिजम फारन बले यूजर ने ने लॉगिन किया उसका यूजरनेम और पास्वर्ट सही नहीं था तो उसको उसको कह दिया गया कि और यूजरनेम इस नानौक क्रेक्ट is कहраए कि या यह एक सिरूरिटी मेकैनिसम था ना आपका ऐक्ठेंटीकेशन का authentication के security mechanism की जो भी activities होंगी चाहे user name और password सही दिया जाता है और वो user login हो जाता है या user name और password गलत देता है तो user login कि यह दोनों जो है जिस security के में जिसके तक authentication insure करवाते हो इन चीज़ों को भी आपने log करना है उसके बाद आपकी system एक निया यूजर आपके सिस्टम में क्रियेट किया जबता है या इस तरह को को सिस्टम लेवल की कोई कि अपने work from home जिसार होते है उसमें आप बैटके टीम वीवर से या किसी और इस तरह के सिस्टम को अक्सी करते हो तो इस इसको भी नॉर्मली पुफेश्नली इवारिमन्ट में लॉड किया जा रहे है तो इसके बारे में लॉड स्कुलेट किया रहे होते हैं अच इसके लाबह सब्सक्राइब आइटम इसके लावा एक धेर होती है लिस्ट की यह आपके समने लिस्ट दीविए इसको पढ़ लेजेगा कि इस इस तरह की चीजे जो है ना नॉर्मली वह आपकी ऑड़िट उसके अंदर सजेस्ट की जाती है एक्स-816 उसके अंदर कि आप इन इन चीजों क हां आपके हाले से तो इसकी तरह से ने यकिचेशन की रिफ्वेस्ट हे उसको आपался उड़रू खाए इस तरह से आपकी नेक्शन की रिक्वैस के हत है नेट के हवाले से देखिजाये ले ऎंके हवाले से तो आप के connection की request और जब connection complete हो जाए उसकी request इन चीज़ों को इसी तरह डिस connection की request और डिस connection जब हो जाए इन चीज़ों को भी आप log कर रहे होते हैं तो इस तरह से सब चीज़ें लिखी में इनको आप देख लिए जाए कि कौन कौन से चीज़े professionally professional environment में auditing के लिए enable की जाती है ठीक है इसी तरह वो कौन कौन से एरिया जो पिछला वाला था वो 816 x816 वाले केस में था standard की इसमें ISO 27002 जो है वो सज़ेस्ट करता है कि आप इन एन एरियास audit करें यूजर की आइडेज सिस्टम के एक्टिविटेज देट टाइम एंड डिटेल की इवन्ट फॉर लॉग ऑफ एंड लॉग ऑन इस तरह की चीज़े तो यह कम हो बेश एक की तरह की चीज़े हैं जो कि इन सब की तरफ से रिक्मेंट की जारी होती है यह और पिछली वाली जो लिस्ट है तो आप इनको राम से बाद में पढ़ ले जाएगा इसके की चोदा मिनिट और चार सेकिंड पे होस्ट वन मशीन का नाम है कुन सा यूइट कर हुआ है लॉग इन का किस ने लॉग इन किया है रूट ने और किस पे लॉग इन किया ऐ कंसोल के ऊपर ठीक है तो यह मुझे बाद है इस तारीख को इतने बज़े इस कंप्यूटर पे र ही है कि उसमें रीबूट बाइ रूट यानि के रूट जो यूजर जिसने लॉग इन किया उसने एक मिनिट के बाद इस सिस्टम को रीस्टार्ट कर दिया ठीक है रीबूट कर दिया उसके तरह फिर रीबूट हुआ पंदरह पर देखो रीबूट हुआ तो अठारह के ओपर कि वापस ऑन हो गया होगा सिस्टम तो वहां पे उस रूट यूजर ने फिर लॉग इन किया ठीक है फिर उसके बाद उनिस पे उसने फिर रीबूट कर दिया उसको वहने कि एक बार लॉग इन हुआ फिर रूट कर जा ठीक है इसी तरह हम आगए देख लेते हैं फिरवरी स लॉग इवंट का इसी तरह से एप्लिकेशन के लॉग इवंट की के एजमपल दी विए कि आपका इमेल सर्वर है इमेल सर्वर पे जो जो मेल आ रही है उनकी हमाले से लॉगिंग हो रही है कि एपरिल लाइन को गयारा बच के बीस मिनिट और बाइस सेक्टिंड पे इस होस और वो सारी डिडेल जो है वो यहां पर लॉग हो रही होती है तो यह देखो इन दोनों के सेम इवंट है यह देख रही हूँ एडबल एजीरो सिक्स फ्री सेवन जीरो और यह भी सेम है इसका मतलब है यह दोनों एक ही इवंट के बारे में इसमें फ्रॉम यूजर बताया है इसमें इस यूजर में इस यूजर को मेल भीजी है इस साइज की है इतना उसमें डिले आया है इसका स्टेटस सेंड हो गई है इसकी क्लास जीरो थी तो यह दोनों एंट्री एक ही एक ही इमेल के बारे में इसी तरह अगली यह दो एक ही के बारे में फ्रॉम और डू बता अब ये सारी कमांड लिखी है तो आगे ये बता रहे हैं कि इस यूजर ने ये वली कमांड आर सी पी की रन की है इस वले टर्मिनल के उपर इसने इतने सेकंड लिए है और ये फ्राइडे एपरेल एट चार बच के दो मिनिट पे हुई है इसी तरह इस यूजर वन में लैस की कमांड रं किये फिर खी कमांड फिर आर पी सी इंफो की चैन्फ की कमांड फिर आड़िव उसर ने रण की विजवर की हैं तो ये सारी कमांड ये लिए यूजर के हवाले से की यूजर थे कौने कौन से इस तरह से मैं मुझलिफी तरह की आप्लिकिशन लिएक एक ठीजर्फेन लेविल की और यार है, फिर एक और ची में चीज रिक में की poिए जो के हमारे कोर्से डिरेक्टिली रेलेवेंट तो नहीं है लेकिन मैं चलुई वाली एक स्लाइट करके आपको बता भी देते हैं फिजिकल एक्सेस को भी और किया रहता है कि आपके जो सर्वर रूम है जहां पर आपके सारे कर लिए कि जो भी यूजर जो भी एक्टिविटी करता है वो लॉग हो रही हो लेकिन सब्सक्राइब बंदा आता है उसके लिए उसके लिए फिजिकल एक्सेस ओडिट का भी ट्रेल होना चाहिए आपका जो सर्वर रूम है उसका दर्वाजा जो है वो फिंगर प्रिंट से कुलता हो या कार्ड रीडर उसमें लगा वह वैसे ना खुल सकता हो तो जो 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 बंदा जिस जिस टाइम पे पांच पंदरा से पहले उस दूर की ओपर किस किस बंदा एक्सेस किया था तो जो बंदा लास्वाला होगा मुसको पकड़ लेंगे हां भी तुम एंटर हुए थे उसके बाद हमारा सिस्टम आफ हो गया किसी ने उसकी पावर के पर निकाली है तो बताओ भी यह तुमने न कर रहा है उसकी सिस्टम से छेड़ाने करके तो आपका अलारम बजना शुरू हो जाएता कि आपके एरिया के स्क्यूर्टी गार्ड या इस तरह कि लोग आके वहां चेक करने किया एक और मंदा है जो हमारे सर्वर उन से गरबढ़ कर रहा है और इस डेटा को यह जो लाइक तो इसी तरह से जिसला से हमारे लग के लिए उसको भी इसके बाद आपने जो इस अचाओ करने के तीन-चार तरीकी हो सब्सक्थública और एक तो यह कि आप अपने होस्ट के उपर अपने सर्वर के उपर आप रीड राइट फाइल राइट कर दें सबसे सान्थ तरीका है कि आपका जो भी ऑड़ेट बन रहा है उसी सर्वर पर आप फाइल के इंदर राइट करते चले जाए जिस तरह कि हम ने आपको दिखाई आप दिखेंपल डेटा की ऑड़ेट की वह ड़ेटा फाइल में रीड राइट कर दें तो इसमें घर्भड होती है कि कर आपका वही वहाला सर्वर किसी ने हैक कर लेगा तो वह बनता जाते पर उस और ट्यूट कि फाइल को फिर डिलीट कर सकता है अगर डिलीट कर देगा उसके इंदर चेंजिस ले आएगा या अपनी वाली इंटरी उसमें से डिलीट कर देगा तो फिर आपका वो जो जाया हो जाएगा तो आप मतलब उससे जो अपना आपका मक्सद है वो हासल नहीं कर सकते हैं तो ऐसी सूरत में क्या खेर रहता है कि आप इस तरह का आपका डिवाइस लगा दो कि जिसके ऊपर आपका वन्स राइट होता रहे उसके बाद अगर इंटर चाहे भी अगर वह एक बार एंटर हो गया उसके लॉगइंग उन डिवाइसे पर हो जाएगी और वह अब और का सुछला का सकता है इस लिए कर सकता है। इससे राम टी सेर। डेटा को तरूह्स पर व्यूंट्र लाइट विपनो पर तो यह तु पर टूए यह तो ऑना ना चाहिए कि अंतार्स प्रृट। bes of सकते हैं फारै करना होता है हम लोड को सेख करने के बाद अस पर पर और कर सामने एक हजार पीजन अपसके लागा कि नुटा सकते हैं make तीसे बести काम के लिए होता है कि जैसे बैंकिंग सेर्टर एक पर लॉग भी रखो तो इस रिक्वार्मेंट को भूरा करने Mt खिया लखने है कि आपने उस इंंटेग्रिटी और कंफिटेंशलिटी दोनों को बड़ो एक confidentiality का मतलब है कि उस audit के log के trail को कोई भी बंदा आना थराइज read ना कर सके ठीक है number one और अगर वो read और दूसरी बात है कि उसको change भी ना कर सके उस data को modify ना कर सके हैकर जो है उसको पता होगा कि लॉगइन हो रही है logging हो रही है trail मन रहा है मेरा तो वो जाते हुए उस trail को खतम करने की कोशिश करेगा trail को change करने की कोशिश पढ़ेगा करेगा करेगा ताकि कल को जब उसका forensically audit हो तो कोई बंदा उस बंदे तक ना पहुंच सके कि इस बंदे ने गड़बड की ठीक है अच्छा हमने देख लिया कि और आड़ेट का आर्खिटेक्ट्चर क्या होता है और वो उसकी क्या कैसरा की requirement है और कैसे implement होता है और क्या किया जाता है इंप्लीमेंट से पहले उसकी क्या क्या requirement होती है जो कि हमने implement करनी होती है तो यहां तक कोई question है आप लोगों का सब्सक्राइब करने की अच्छा होता है तो फिर देख लेना भी हम audit को आई डिसकस कर रहे है ठीक है audit वगारा की चीज़ों को भी आगे देखो ना पर समझ आजए कि पर नहीं हुआ तो में मेरे से पूछ लेना अच्छा हनान तेरी भी वाज बड़ी आइसा आरी है कि कुछ कह रहे हो अच्छा चलो आगे चलते हैं अच्छा अब हम देखेंगे कि क्या इस को हम इंप्लिमस का हृगिंग को कैसे करते हैं तो सबसे पहले की ऑसट की प्रइंट्टि बनानी है जिसमें आपका इंप्र में खूरू है की कुछ कि आपकी data collection को भी एक्टिवेट करते हैं और उसके बाद उसको store भी करवाते हैं और उसके बाद हम इसको जो जो इसके अंदर applications या जो operating system होते हैं उनके इंदर तो होती होती है प्लस जो ऐसी को application आपकी है जो कि जिनके उपर आप जाते हो कि लॉगिंग इंप्लिमेंट हो जाए तो उनको भी आप फिर उनके उपर यह वहली शीज़े एक्टिवेट करवाते कैसे वह इसको देख लेते हैं तो होता यह कि विंडूस जैसे है विंडूस तो विंडू के इंदर इवंट लॉग होता है एक शीज होती है विंडूस की जमा अब की एक सिस्टम का एक होती है एक को एक सिकुरिटी का ठीड है तो यह विंडूस होती है वो युजर लेवल के उपर एक्ड़िकेशन चल रही होती है उंका लॉगिंग हो रही होती है और स्खेंग ओन एक मिन्टो एले से होती लोकल स्क्यूरिटी एनलाइजर व आपके विडिवेंड़ के एशार कि आपस बहुत बहुत कि आपके लाह सब्सक्राइब क्विर, मैं में खता हूं? होती है कि आपका सबसे पहले तो प्रॉबर्टी वैल्यू आ रही होती है उसके बाद उसका विंडो के इवंट लॉग का बाइनरी डेटा रहा होता है उसके बाद किस एरिया में वह इंप्लिमेट हो रहे सारी डिटेल इसमें आप लिखी है आप इसको राम से रीडोट कर ले भी हमने पीछे भी डिफाइन दी थी यह वाली यह वाली सिस्टम की एप्लिकेशन की और स्क्यूर्टी थी तो होता यह है कि यार आपका जो आप उसके बाद ना कुछ चीजें आप खुद भी कर सकते हैं कि जब भी मेरा का डॉक्मेंट चले तो मेरी ना उस इवंट लॉग कर रहा होता है डिफॉल्ट में जैकिन सक्सेस्फुल लॉग एन टैंट को कि यूजर रे पना यूजर नेम और पासवर्ट दिया और वो लॉग इन हो गया उसको बास वकात वो नहीं कर रहो था तो आप उसको जाकर कर सकते हो वहां से ठीक है तो इस सब्सक्रा से कर वा लेकिन बिसिकलिए उसकी सारी डिटेल दीनी है एक्टिवेट करने के लिए आप जो है ना वही लेसे के लिए जाकर नेबल और डिसेबल कर देते हो जो जो चीज़े आपको चाहिए होती है उसके बाद वो जो लॉगिंग है वो स्टार्ट हो जाती है अच्छा ये एक सें है और इसकी चाइगरी आ रही है किस यूजर के उपर किया है कि यूजर को तो चे को चपपन मिनट पे इस चेके उपर इस कम्प्यूटर के उपर इस यूजर में आपका जो एवंड हाझे वो कि लियर कर द्धी है और बाक कि इसर्श की जो क्यवआगि इस पर क्लाइंट यूजर नेम आ रहा है यूजर के लाइंट लॉगन आईडी जो इसकी लॉगिंग आईडी यह बन रही है इसी तरह जो प्राइमरी यूजर नेम सिस्टम है और क्लाइंट डॉमेंट यह सारी एक इवन्ट के बारे में डिडेल आपके पास आ रही होगी ठीक है विंडू इस तरह की जो केटेगरीज है वह बहुत सारी होती है के कौन कोंसी होती है अकाउंट के लॉग इंके इवन्ट है लॉग इन सक्सेस्फुल हो गया लॉग इन फेलियर हो गया कितनी बार हुआ किस टाइम पे हुआ है आउंट की मैनेजमेंट है कि आपने एक अकाउ डुमीन के उपर एक एक डिरेक्टरी के उपर आपका एक यूजर बनता है और आप अपने उस और्णाजिशन में जिस मरजी कंप्यूटर से लॉग इन करो उस यूजर नाइम और पासफ़र के साब तो उसके जो भी आपके राइट्स आपके उस और्णाजिशन हैं उसके आपको उस कप्यूटर पर अवेलेबल हो जाएंगे ठीक है तो उसको डिरेक्टरी सर्विसे कहते हैं या एडी सर्विसे एक्टरी सर्विसे पिर इसी तरह से लॉग ऑन के इवंट है के लॉग ऑन लॉग ऑफ वगारा उसके हवाले से आपके क्या इवंट्स करूए है और सब्सक्राइबंगे इसाना है तो इस तरह से करके आपने जो जो इस तरह की एक्सेस किया उनकी इवंट्स को रही होती है फिर अगर आपके सिस्टम में किसी ने जो पालिसी बनी है को चेंज लेकर आया फार नुम्र पहले आपका सिरफ लॉग ऑन के फेलियर पे आपका यह login configure होई भी थी तो अगर मैं आता हूं और आने के बाद login करके administrator से और उसके बाद मैं उसमें enable करता हूं कि नहीं आप सरफ पहले सरफ login ना उने के उपर failure of the login के उपर access अब जो बना successfully login करता है उसके उपर भी ट्रेल जनेरेट करो कि मुझे यह भी पता चले कि मेरे system पे किस-किस यूजर में किस-किस वकत पे जो है ना successfully login किया है तो अगर वोली चीज़ है तो यह policy की चेंज आ रही है कि पहले यह वाली जो ट्रेल है यह disabled थी और अब मैंने इस व हुआ कि सिस्टम के login हुआ इसको भी आपने करना भी policy में चेंज ला रहा हूं तो ऐसी चेंज इंदा policy भी जो है लॉक ही जाती है और इसी तरह प्रिविलेज यूज का मतलब होता है कि मैंने नॉर्मल यूजर से login किया और फिर मैंने अपने आपको convert कर दिया root में या root की power की power मैंने ले ली तो इस तरह का एक नॉर्मल यूजर का जो privilege access होता है उसके उपर भी जो है अलेक्स से login हो रही हो तो इस तरह से मुख्लिफ तरह की चीज़ें होती है यह हमने जो पिछला सारा देखा था यह सारा windows के हवाले से और windows के जो यह जो यह auditing होती है उसको कहते है विंडोज इवन्ट लॉग या इवन्वाइजर तो उसके हवाले से हमने शीज़ें देखे ती अब हम आगे देखने लगे यूनिक्स कैसे यह वले कामदार होता है यूनिक्स के अंदर होता है जिसका नाम होता है इसमें क्या क्या होता है सबसे पहले तो एक सिस्लोग की API ह के सर्व यह कंवे सर्वड़ के जिसका काम यह सर्वर साफ्वव्वर के आप्पने पास करता है और अगर होए तो यह उस अपने चालोग को अपने log की entrance भिजवाता है, नमबर वन, इसकी जो configuration होती है, syslogd की, वो इस फाइल के अंदर होती है, slash etc में syslog.conf ने, इसके अंदर वो सारी configuration पड़ी होती है, जो कि आपके syslog demon को भी control करती है, और आपके call को उनसे वले, चीजों की trail बनेगी, उस तरह की चीजों को भी के table में, तो उसके लिए आप logger यूज़ करते हो, तो logger जो होता है, वो यह काम करता है, कि वो आप logger को आके जो भी data देते हो, वो जाके आपके syslogd की entry में, audit trail entry में, सीव हो जाता है, यह उस मक्सद के लिए होता है, कि जब आपने कोई अपना software लिखना है, तो उसको आप command के थुरू आप उस software के अंदर कुछ actions को log करवाना चाहरे है, system के, तो आप logger की command करवाते हो, logger की command से ही होता है, कि उसको आप जो भी message पास करोगे, वो जाकर UNIX के या Linux के, जो syslogd का server है, उसके अदर as a security event, या जो भी event आपने उसको decide किया है, वो as a event जाके वहां store हो आफरी point है, वो है syslogd, ये एक API है, तो जिस तरह से आप logger की command को use करते हैं, उस तरह से इस API में मुखले function दिये होते हैं, जिनको use करते हुए आप वही अपनी audit की जो details हैं, उनको आप अपने syslogd को भीजवा सकते हो, ताके वो उनको audit कर ले, उसके बाद बाद बैसिकल इ services होती है, पहली बात हुए है कि करता क्या है, ये आपके events को capture करने का एक तरीका कार है, एक storage facility भी है, क्योंकि आप उसको ना सिर्फ आपको system के events को log करने का तरीका कार करता है, बलके साथ storage और वो सारी functionality भी देता है, जहां पर आपके वो proper जाके audit trail save हो रही होती है, और फिर इसका एक अपना protocol है, जिसके थूर ये ट्रास्फमेट करता है, उस system की जो logs है, जो system की trails है, उनको एक computer से दूसरे computer में या एक machine से दूसरे computer की machine में या आपके clients की machine से आपके server के उपर, ठीकि तो तीनों काम का रहा हुता है, सबसे पहले तो आपको ये event पकड़ने में मदद देता है, event का trail लेने में मदद देता है, नमबर दो ये उस trail को ये store करता है, अपने पास अपने खास format में, और नमबर त्री ये, कि इसको ये फिर server तक send भी करता है, और server पर भी syslog चल रहा होगा, जो के client से आने वाले data को receive करेगा, और फिर स्टोर करेगा अपने पास जो म required data तक पहुंच जाए, फिर आप log analysis के functionalities में दे सकते हो, आप event का response एक्टिवेट करा सकते हो, जब भी यार ये वाला event अगरो, for example, एक user है, वो तीन बार wrong password देता है, तो हम security की तोर पे चाते हैं, कि उसका एक घंटे के लिए user block हो जाए, वो login ना कर सके, इस तरह का event आपने देखा होगा कि आप किसी अच्छी website पर जाए, और वहां पर login करें, और login करने के बाद, login करने की कोशिच करें, तो कहता है कि यार आपका account छोड़ी दिर के lock हो गया, तो आप 15 मिंट के बाद आए, उसके बाद आपको दुबारा इजाज़त मिल देगी, कि आप ये दुबा उसके चकर में वो उसको एग घंट के लिए ब्लॉक कर देता है, ताकि यार अगर गलत यूजर है, तो एग घंट के लिए ब्लॉक हो जाए, और यूजर के डेटा के ओपर मजीद ट्राइया ना मार सके एक्सेस करना है की, तो इस तरह करके आप ये इवेंट रिस्वांस ए सकते हैं, नेटवर्क हैं, आपके फाइरवाल से डेटा सकते हैं, और आपके सर्वर से डेटा सकते हैं, और आपके क्लाइंट से डेटा सकते हैं, वो क्लाइंट विंडो की भी हो सकते हैं, लिनिक्स की भी हो सकते हैं, तो इतनी तरह की सर्वर की हो सकते हैं, तो इतनी तरह क में कर विंडो भी चल रही है लिलिक्स भी चल रही है दोनों से चल रही है ऐसी दूरत में आप छोड़े से परिशान होगे यह एक कई लॉग तो पीछे से दॉनेंगे लेकिन आपका और मेसेजिंग फॉरमेट आ रहा है वह उसको रचेकर एक में ओपलागा इसके पर सकते हैं से डूनों के डॉनो की लॉक्प्राइयलक। ऐसके सथानुWeeg में फिल्यूथा सथ्झी साथ उसके जकूपड़ों। audit rails के log आ रहे हैं, उनको आप उस database में store करवा दो, उसके बाद rate control भी होता है, कि आपके बाद होगाद यह होता है, कि system में बहुत ज़्यादा logs आ रहे होते हैं, तो आप उसमें यह भी कर सकते हो, कि आप ना उसमे rate limiting लगा दो, कि आप एक computer से या एक light से, मैंने एक minute में सिर्फ दस बार log लेना है, कि दस entry यहां लेनी हैं, दस ज़्यादा मी लेनी, अगर ग्यार्वी entry बेजे हैं, तो उसको मैं कहा दूँगा, कि भी आपका इस minute में दस entry यहां पूरी हो गई है, अब आप अगले minute में जो गला data है, वो बेजे हैं, तो इस तरह से करके आप उनका rate limit भी सकते हैं, उसके वेजा यह होती है, कि आपका हो सकता है, कि बहुत ज़्यादा बड़ा setup हो, उसमें हजारों server हो, तो अगर हर server बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा data बिजने शुरू करते हैं, तो फिर तो आपका system चोग भी हो सकते हैं, तो इस तरह से करके आप rate limit करते है फिर उसके प्रोटोकोल होते हैं, यह क्या करता है, कि IP के event notification, IP based event notification भिजवाते हैं अपने server को, और उसका जो format है, बड़ा साधा सा है, और इसके अदर जो common protocols हैं, वो history of California, बरकले जो है, उसका format normally use हो रहा, तो उसके अदर क्या होते हैं, कि शुरू में सबसे पहले PR ही होते है जिसके अंदर facility ये severity का code होते है, यह बहुत critical level का message आ रहा है, या कर नॉर्मल level का रहा है, या information level का रहा है, किस तरह कहना, और उसके बाद उसका header होते है, उस header के अंदर time stamp आ रही होते हैं, कि किस time पर event rate हुए है, और किस host name या IP address से ये वाला message आ है, जिससे identification हो जाए किस user की तरह से ये वाला message आ रहा है, PRI में इसके severity आ जाती है, कि कितना severe level का message है, वो severity हमागे देखते हैं, कितने type की, और message में आपका actually content of the message आते हैं, कि कौन सा event अकर हुए है, उसकी क्या detail है, तो ये उसके सामने हैं, आपके सामने के example के तोर पर, सिस law के messages हुए है, कि ये उसकी time stamp आगी कि यार, ये March 1, इतने बज़े, इतने बज़े, और कौन से server या IP, किस वाले IP से काम generate हुआ है, और किस server के उपर हुए है, और उसके बाद की detail आ रही है, कि यार, accepted public key for server 2 from this IP address code, this SSH2, इसी तरह दूसरा event है, ये तीनों SSH के हैं, फिर ये SU से login का, SU login होता है, super user का, so super user क server 1 के उपर, इस time पे हुआ है, और उसके बाद की detail आ रही है, कि bad SU के कने to root on this, जो इसका मदब है कि किसी ने super user के login की try मारी है, के, के, के end नमी machine के उपर, और वो fail हो गई है, तो इस तरह की detail जो Linux user को समझ आ जरती है, कि क्या message आ रहे है, तो क्या event करूआ होगा है, इसके बीचे, तो ये एक sys log के message की आपके सामने example शो हो रही है, कि इस तरह के ke messages होते है, ये करूँ होते हैं, फिरुद हमने कहा था, severity की सरगी होती है, तो सिवर्टी की यह level है, कि यार, facilities के हो इसमें यहां पर SSHD आ रहा था, SSHD का मतलब है कि SSH जो सर्वर है, SSH डेमन है, उसके यह वाले मैसेज़ आ रहे हैं, ठीक है, और यह SU का मतलब है, सुपर यूजर वाले जो है ना मैसेज़ आ रहे हैं, तो यह सारी फैसिलिटीज हैं, जो यहां पर इन्हों नहीं कोई इमरजनसी का सिस्टम मतलब इस लेवल के उपर है का सिस्टम बिल्कुल क्रैश होने वाला है, तो उसकी सिवर्टी इमर्ज होगी, फिर अलर्ट है, फिर पिर एरर है, फिर वर्निंग है, फिर नोटस है, फिर इन्फो है, और पिर डीबग है, यह लेवल होते हैं, यह सबसे मठा लेवल होते हैं यह इन्फो वाला और उसके बाद जो अमर्ज वाला और यह लेट वाले यह बहुत हाई लेवल के मैसरे मिस्छन वाल वह लेवल जुछ सांवर को सिस्टम बिल्कुली मतलम है करेश होने ओने वाला होता तो उस लेवल के ओपर जो लॉग जने रो कि वहां से आप जो है ना audit का डेटा उसको दो API के थूँ या उस कमांड के थूँ और वो डेटा जा कि आपके सिसलोग के सर्वर के अंदर स्टूर हो जाए तो इसके अंदर आप मुथलिकेशन कर सकते हो भी आपके अपनी अप्लिकेशन है उसके आप लॉगिंग करवाना चा होगे तो अभी यह एक मिनट के अंदर अंदर थी हमारी खत्म हो जाए गी और फिर हमपाश मिनट की ब्रेक लेक छे चालिस होटे हैं चे बचके पन्तालिस मिनट पे न यह फिर से continue करेंगे अपना यह जो सैशन है तो अभी हम जा रहे हैं पाश मिनट की पर और 645 के ओपर हम इसको दुबारा कंटेन्यू करेंगे कोई कुस्टन है भी तो इसी इंड होने वाली मिटिंग